आज हम सबसे पहले बात करेंगे हर्षा इंजीनियरिंग के आईपीओ के रिलेटेड आपकी जितनी भी क्वेरीज और डाउट्स है उसे क्लियर करेंगे। आज का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है तो लाइक जरूर कर दीजिएगा और व्यूअर्स क्वेरी के सेक्शन को स्पेशली देखना मत भूलिएगा। सब्सक्रिप्शन से शुरू करते हैं, क्यूआईबी लास्ट डे पे ही पता चलेगा। HNI category 5.83 time already over subscribe हो चुकी है। अगर हम एचएनआई में भी 10 लाख के ऊपर की एप्लीकेशन की बात करें तो ऑलमोस्ट 5 गुना ओवर सब्सक्राइब हो गई है। 10 लाख के नीचे की एप्लीकेशन 7.64 टाइम ओवर सब्सक्राइब हो चुकी है। रिटेल कैटेगरी 3 गुना से ज्यादा ओवर सब्सक्राइब और एम्प्लॉय की कैटेगरी भी 2 टाइम से ज्यादा ओवर सब्सक्राइब हो चुकी है। मतलब बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है इस आईपीओ को। अगर मार्केट थोड़ा सा भी सपोर्ट कर जाए तो इस आईपीओ में आराम से अकॉर्डिंग टू मी, बिकॉज इस कंपनी ने लिस्टिंग पे थोड़ा सा स्कोप छोड़ा है, 50% के भी ऊपर के लिस्टिंग गेन मिल जाए तो मुझे बिल्कुल भी शौक नहीं होगा। मैं पर्सनली अप्लाई करने वाला हूं एचएनआई कैटेगरी में अपने हर एक फैमिली मेंबर के नाम से। आप क्या करेंगे कमेंट करके बता दीजिएगा। इसी के साथ शुरू करते हैं आज का पहला पार्ट जिसका नाम है मार्केट टुडे। सबसे पहले इंडेक्स को चेकआउट करते हैं। निफ्टी और सेंसेक्स दोनों 0.37% नेगेटिव थे। बैंक निफ्टी 1.30% पॉजिटिव था। मतलब आज के दिन जो मार्केट ने रिकवर किया उसमें सबसे मेजर रोल प्ले किया बैंक निफ्टी ने। Mid cap index 0.33% negative, advance line ratio average था। 814 शेयर एडवांस हुए जिसके अगेंस्ट में 1172 शेयर्स डिक्लाइन हुए। पीएसयू बैंक, मेटल, ऑब्वियसली सारे के सारे बैंक्स के साथ साथ फाइनेंशियल सर्विसेज, कमोडिटी, पीएससी बहुत अच्छा परफॉर्म करे। आईटी, अब याद करिए जब आईटी का बाउंस आ रहा था, क्या हम पिछले 2 दिन से बात नहीं कर रहे थे कि आईटी ही हमेशा लीड करेगा, कभी भी मार्केट में करेक्शन आया तो, और आईटी होने वाला है वीक कड़ी। Oil and gas, realty, consumer durable के साथ साथ हेल्थ केयर फार्मा भी वीक रहे। विक्स 18.27 पे पहुंच गया है, अभी ठीक है, पर आज के दिन जो आखिरी के आधे घंटे में विक्स में स्पाइक हुआ उसने मुझे थोड़ा सा कॉशियस कर दिया था। निफ्टी की बात करें तो ओपनिंग हुई थी गैप डाउन 17,771 की, मतलब एकदम नीचे खुला और जहां खुला वहीं बॉटम बनाया, क्योंकि 17,800 के आसपास था मार्केट का 10 डे मूविंग एवरेज और वहीं से प्यारा सा बाउंस आया। बाउंस तो बहुत अच्छा चल रहा था, पर आखिरी के आधी एक घंटे में मार्केट ने वापस से डिप दिया। ये जो आखिरी वाला डिप था ये थोड़ा सा हमारे मन में एक शंका का पॉइंट छोड़ गया। क्लोजिंग हुई है 18,000 पे, ठीक क्लोजिंग हम कह सकते हैं। अगर हम इंपॉर्टेंट अपडेट्स की बात करें तो सबसे पहले यूके का अगस्त का सीपीआई का डेटा आया है 9.9% पे वर्सेस एस्टिमेट था 10%, मतलब जितना एस्टिमेट था उसी के आसपास आया, कोई मेजर इंपैक्ट नहीं होता। वेदांता ने आज के दिन 10% का स्टॉक मार्केट में जंप भी दिखाया, बिकॉज फॉक्सकॉन के साथ इसने सेमीकंडक्टर प्लांट के लिए ज्वाइन हैंड्स कर दिया है गुजरात में। आज के दिन एफआईआईज ने 1300 करोड़ के ऊपर की सेलिंग करी और डीआईएस ने 187 करोड़ की परचेस करी। एफआईएस ने ऑब्वियसली काफी अच्छी सेलिंग कर रखी थी। अब चलते हैं नेक्स्ट सेक्शन पे जिसका नाम है व्यूअर्स क्वेरी।
आज के दिन मार्केट जैसे ही गैप डाउन किया था, सबसे पहले तो ना रात में हर कोई एसजीएक्स निफ्टी देखना स्टार्ट हो गया था और जब मार्केट गैप डाउन करा काफी लोग पैनिक कर जाते हैं और अभी तक तो मार्केट एकदम हाई से थोड़ा बहुत जग दे रहा है। कभी भी करेक्शन डीप जाता है तो हम बहुत ज्यादा नर्वस हो जाते हैं। इसका सबसे मेन कारण होता है कि हमारे पास सफिशिएंट डेट में इन्वेस्टमेंट नहीं होता। आपको पता है अगर आप इस चैनल से जुड़े हैं तो हमेशा मैंने डेट के इंपॉर्टेंस एकदम टॉप पे रखी है, क्योंकि जिस समय बुरा समय आता है ना, डेट ही होता है जो आपको सबसे ज्यादा आपके पोर्टफोलियो को सपोर्ट करता है। और डेट में इन्वेस्ट करने का एक बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीका होता है गवर्नमेंट सिक्योरिटीज। आज इस वीडियो में सबसे पहले मैं आपको गवर्नमेंट सिक्योरिटीज के बारे में कुछ बेसिक पॉइंट्स बताने की कोशिश करता हूं। पहला पॉइंट, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज इशू होती है और बैक होती है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से, मतलब यहां पे सिक्योरिटी और सेफ्टी एकदम टॉप नॉच होने वाली है। सेकंड, ये ट्रेडेबल होती है एक्सचेंज में, मतलब आराम से आप एक्सचेंज में जाके ट्रेड कर सकते हो किसी भी सिक्योरिटी को, और ये securities different different time horizon की, डिफरेंट टेन्योर की होती है। ऑब्वियसली जैसे जैसे टेन्योर बदलता है इंटरेस्ट रेट भी बदल जाती है, पर आपके पास फ्लेक्सिबिलिटी रहती है कि अपने माइंडसेट, अपने टाइम होराइजन के अकॉर्डिंग आप गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में इन्वेस्ट कर सके। Fourth important point, government securities risk free होती है अगर हम बात करें क्रेडिट रिस्क की, क्योंकि यहां पे बैकिंग होती है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की, और अगर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को ही अगर आप नहीं कहेंगे कि ये बहुत रिस्क फ्री हो गया, तब तो आप किसे कहेंगे। Fifth important point, government securities में आप इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं दस हजार रुपए से। अगर हम नए हैं, हम एक बार सीखना चाहते हैं कि गवर्नमेंट सिक्योरिटीज क्या होती है, दस हजार रुपए से भी इन्वेस्टमेंट स्टार्ट किया जा सकता है। Sixth important point, government securities FD से यूजुअली ज्यादा रिटर्न्स देती है। मैं आपको कुछ एग्जांपल भी बता दूंगा। एंड फाइनली यहां पे कोई भी टीडीएस नहीं कटता है जब भी आप इंटरेस्ट अर्न करते हैं गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में। कुछ एग्जांपल हम यहाँ पे चेकआउट कर लेते हैं। मैंने government securities different different time horizon के लिए आपके लिए प्रेजेंट करी है और साथ ही रखा है फिक्स्ड डिपॉजिट की रेट उसी टाइम होराइजन में। फर्स्ट कॉलम को चेकआउट करिएगा, तीन साल में अगर गवर्नमेंट सिक्योरिटीज की बात करें तो आज के दिन रफली 6.57% की इंटरेस्ट रेट चल रही है, एफडी में साढ़े पांच परसेंट। इसी तरीके से 10 साल में आप देखेंगे तो 7.28% की इंटरेस्ट रेट है गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में, फिक्स्ड डिपॉजिट में 5.65% की। अगर हम कम टाइम होराइजन की बात करें, 91 डेज में भी अगर हम ट्रेजरी बिल्स की बात करें तो यहां पे हमें 5.56% की इंटरेस्ट रेट मिल रही है। फिक्स्ड डिपॉजिट में 3.9%। डिफरेंट डिफरेंट टेन्योर और डिफरेंट इंटरेस्ट रेट आप चेकआउट कर सकते हैं। एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट समझिएगा, अननेसेसरी बिकॉज हमें ज्यादा टेन्योर की इंटरेस्ट रेट ज्यादा दिख रही है, हमें उसमें इन्वेस्ट नहीं करना होता। जो आपका इन्वेस्टमेंट का पीरियड है उसी के अकॉर्डिंग आपको गवर्नमेंट सिक्योरिटीज चूज करना जरूरी है। फाइनल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि गवर्नमेंट सिक्योरिटीज हमें किस तरीके से और कहां पे इन्वेस्ट करनी होती है, तो डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको the fixed income dot com powered by Tipson का लिंक दे दिया है। ये one of the biggest and most promising platform है to invest in fixed income securities. और वैसे भी जैसे आप इन्वेस्ट करते हैं किसी भी गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में, वो आ जाता है आपके डीमैट में, तो एज सच आपके लिए काफी कंफर्टेबल हो जाता है। Tipson में अकाउंट ओपन करने का और Tipson के थ्रू इन्वेस्ट करने का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में रखूंगा। साथ साथ मैं आपके लिए एजुकेशन पर्पस के लिए अगर आप और जानना चाहते हैं गवर्नमेंट सिक्योरिटीज के बारे में, कुछ एजुकेशनल लिंक्स भी डिस्क्रिप्शन में रखने वाला हूं, चेकआउट करना मत भूलिएगा। अब चलते हैं हम फर्स्ट क्वेरी पे। देखिए, ये एक बहुत बड़ी क्वेरी होती है जो अभी हमने कवर करा है, डेट में इन्वेस्ट करना। हमें डेट में भरोसा ही नहीं होता। मैं ये नहीं कह रहा कि आपको सिर्फ गवर्नमेंट सिक्योरिटीज यूज करनी है, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज एक बहुत प्यारा ऑप्शन होता है। इसके अलावा अगर आप डेट फंड्स यूज करते हैं वो भी एक ऑप्शन है। तो आपको जो सूट करता है उसके अकॉर्डिंग आपको यूज करना चाहिए, पर डेट में अपने पोर्टफोलियो का एक पार्ट रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेरी आ रही है कि अदानी ग्रीन में कप विथ हैंडल का पैटर्न का कब होगा फेलियर, हमें कैसे पता चलेगा और किस लेवल पे फेलियर होगा। देखिए, फेलियर होने के लिए पहले ब्रेकआउट होना जरूरी है। अभी तक अदानी ग्रीन में कप विथ हैंडल के पैटर्न का ब्रेकआउट नहीं हुआ है। टेक्निकल चार्ट आप चेकआउट करेगा, 2535 के आसपास के लेवल को क्रॉस करता है, उसके बाद ब्रेकआउट होता है। तब तक सिर्फ एंटिसिपेशन चल रहा है, यह हमेशा ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेरी कि मार्केट तो जिस तरीके से आनंद आप बात कर रहे हो, स्पेशली मेंबर्स ओनली वीडियो में या फिर आनंद का फंडा में, उसके अकॉर्डिंग चल रहा है, पर मैक्रो इकोनॉमिक फैक्टर्स तो डिफरेंट हो रहे हैं। आपका इस चीज पे क्या टेक है? देखिए, अगर आप इकोनॉमी के बेसिस पे स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करेंगे तो आप कभी पैसा नहीं कमा सकते। स्टॉक मार्केट हमेशा फॉरवर्ड लुकिंग होता है। देखिए, अगर स्टॉक मार्केट बहुत ज्यादा परफॉर्म कर चुका है ना, more often than not economy भी अपने आप सिंक्रोनाइज हो जाती है स्टॉक मार्केट के according. Stock market forward looking होता है, इसलिए आप देखते हैं अगर कोई बहुत ज्यादा इकोनॉमिक डेटा पे ध्यान देता है तो वो स्टॉक मार्केट में पैसा नहीं कमा जा सकता। मैं ये नहीं कह रहा कि आपको नहीं पता होना चाहिए, पता होना चाहिए, पर उसी से गाइड होकर सारे डिसीजन बनाए तो कभी भी पैसा आप नहीं कमा पाएंगे। ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है। चलते हैं नेक्स्ट सेक्शन पे जिसका नाम है स्टॉक इन फोकस। सबसे पहला स्टॉक इन फोकस है, आप Tickertape app पे चेकआउट कर सकते हैं, महिंद्रा हॉलीडेज। 280 के आसपास इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। 295 के लेवल को क्रॉस करते ही 305 से 310 के लेवल इमीडिएटली ओपन हो जाते हैं। Next and final important stock होने वाला है गुजरात नर्मदा। 760 से 750 इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। 781 के लेवल को क्रॉस करते ही 789 से 95 के लेवल्स ओपन हो जाते हैं। दोनों के दोनों स्टॉक स्विंग ट्रेडिंग के लिए और शॉर्ट टर्म पर्पस के लिए हमारी स्टडी में रह सकते हैं। चलते हैं हमारे फाइनल सेक्शन पे जिसका नाम है expectations from tomorrow's market. General market trend up trend में और number of volume distribution days का काउंट हो गया है 2। आज के दिन में हमें रिकवरी मिली है, पर आज के दिन में वॉल्यूम ज्यादा थे और मार्केट हमारे बेंचमार्क पॉइंट से कम था, यानी कि एक वॉल्यूम डिस्ट्रीब्यूशन डे हो गया है। मेजर रेजिस्टेंस अब वापस से सेम ही रहेगा 18,100 से लेके 200 की रेंज। इंपॉर्टेंट सपोर्ट पहला मिलेगा 17,700 पे, मेजर सपोर्ट है 17,500 पे। पुट कॉल रेशियो 1.22 पे है, कंफर्टेबल है। अब अगर ओवरऑल मार्केट की बात करी जाए, आज के दिन तो मार्केट ने यानी कि इंडेक्स निफ्टी सेंसेक्स ने 10 डे मूविंग एवरेज के आसपास सपोर्ट लिया और वहां से बाउंस कर दिया।
अगली बार गया तो 10 डे मूविंग एवरेज वीक हो जाएगा। 17,700 पे हम सपोर्ट लेने की बात कर रहे हैं, पर उसको एक बार तोड़ने की मार्केट पूरी पूरी कोशिश कर सकता है अगर आपको अगला डिप मिला तो। आज के दिन का मार्केट एक परफेक्ट दिन था, सिर्फ एक चीज को छोड़ते हुए, आखिरी के आधे घंटे। जिस तरीके से आखिरी के आधे घंटे में विक्स बढ़ा और मार्केट भी थोड़ा सा नीचे आया, मैं कल की ओपनिंग के एक घंटे में थोड़ा सा सेफ होकर काम करने की कोशिश करूंगा। ओवरऑल आप सभी को पता है मार्केट अप ट्रेंड में है, अपॉर्चुनिटीज हमें मिलती रहेगी। जैसे आज के दिन आपको एक अच्छी अपॉर्चुनिटी मिली और उस अपॉर्चुनिटी को अगर आपने यूज किया भरोसे के साथ, देखिए कभी-कभी ना भगवान भी ऐसा ही करता है। कल ही हमने भरोसे की बात करी थी और आज ही मार्केट को ऐसा तोड़ा कि आपको भरोसे की जरूरत थी। This is a pure coincidence. पर कभी-कभी ना ऐसा हो जाता है कि एक ऐसे समय पे हमसे वो बात बोल दी जाती है जिस समय जेन्युइनली आपको रिक्वायरमेंट होती है। तो एक चीज ध्यान रखिएगा, आपको थोड़ा भरोसा रखना जरूरी है। डिप में अपॉर्चुनिटीज मिलेगी, बहुत ज्यादा ओवर क्वांटिटी नहीं करनी होती, पर जितनी हम झेल सकते हैं, होल्ड कर सकते हैं, कंट्रोल कर सकते हैं, आपके पास अपॉर्चुनिटीज इस मार्केट में मिलती रहेगी। The fixed income dot com का लिंक डिस्क्रिप्शन में है और पिन कमेंट में है, चेकआउट करना मत भूलिएगा। Happy learning and I will see you very soon.